Hello friends, let's solve this sum इसमें हम क्या करेंगे, रूट 3 है, वो दोनों के साथ है So it will be रूट 3 भी दोनों के साथ है और ये जो x है, वो भी दोनों के साथ है ठीके, तो हम क्या कर रहे, रूट 3x ये रूट 3 और ये x आज में लिख दिया 1-2, रूट 2-6 Now, रूट 3x into 1, रूट 3x रूट 3x into 2, रूट 2, रूट 2 into रूट 3x And here, it's 6 Now, रूट 2x square, रूट 3x Here, 2 रूट 2 into रूट 3x minus ये हमने क्या क्या, 6 को convert किया हमें समझा रहा हूं कैसे हुआ देखो, 6 को हम लिख सकते हैं 2 multiply by 3, ठीक है अभी 2 को हम लिख सकते हैं root 3 into root 3, right? So, this is how 6 की जगा मैंने लिख दिया 2 root 3 into root 3 Now, you might think, ये मैंने क्यों किया ये मैंने इसलिए किया क्योंकि मुझे common लेने में easy रहेगा, ठीक है? अभी देखो, इसमें 4 term हो गई ये एक term हो गई ये दूसरी term ये पूरी तीसरी term और ये last term So, here So, from these two terms I will take the common So, it will be x common in both the terms So, I will take the common x into bracket root 2x plus root 3 Here, in second and in third and fourth term I will take the common root 3 Right? So, root 3 will be common and 2 will be common So, 2 root 3 I will take as common So, 2 root 3 into bracket it will be root 2x minus root 3 because this is root 3 So, now both the brackets are same So, bracket के बाहर वाला साथ में x minus 2 root 3 and this is root 2x plus 3 दोनों के लिए 0 ले लिया ये हो गया 2 root 3 ये हो गया minus root 3 upon root 2 ये root 2 इदर आया तो divide So, I think you understood this sum This sum is special sum You need a special technique to solve this Okay, उसके आगे जाते है इसमें condition क्या बनेगी multiply करो तो मुझे चाहिए 12 into 12 that's 144 multiply करो तो 144 चाहिए और plus करो तो minus 25 चाहिए अभी इसमें हम किस तरह से करेंगे तो ये मुने 144 के parts करके ही रखे है इसमें से हम team बनाएंगे team किस तरह से बनेगी तो इसमें आप कोई भी assumption कर लिजिए जैसे कि 2 to the 4 to the 16 and 9 देखे पहले ट्राइल में हो गया 16 and 9 25 होता है तो इधर लिख देंगे minus 16 minus 9 इधर लिख देंगे minus 16 minus 9 minus minus plus plus 144 minus minus plus sin minus का minus 25 दोनों कंडिशन मेरी fulfill हो गए हैं तो यहां minus 25 x ही जगा हम लिख देंगे minus 16 x minus 9 x so here minus 16 x minus 9 x so common लेना है अभी common लेने के लिए मैं फिर से दिखा रहा हूं if you can't figure out कि क्या common है तो आपको भी इस तरह से करना है 12 x square उसके smallest part करेंगे तो 2, 2 is a 4, 3 is a 12 into x into x अभी आप 16 x के common लेंगे तो हो जाएगा 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into x दोनों में common क्या है तो दोनों में common है 4 x 2, 2 and x 4 x common है दोनों में तो इधर 4 x common ले लिया into bracket 3 x minus 4 इधर common लेने के लिए क्या टेकनिक है इस से पहले bracket के पहले term से divide करो x x cancel 3, 3 is a 9 so it is 3 common तो इधर हम लिख देंगे 3 bracket में रही जागा 3 x minus 4 now दोनों के पराबर 0 ले लेते है ठीक है minus 3 x side आएगा तो plus 3 4 divide में so 3 upon 4 and 5 upon 3 इसमें same है partition यहीं चलेंगे लेकिन condition बन जाएगी कि multiply करो तो मुझे चाहिए 144 multiply करो तो मुझे चाहिए 144 that's minus 144 and plus करो तो मुझे चाहिए plus 7 x ठीक है अभी इसमें से हमें team बनानी है हम ध्यान से team बनाएंगे देखो इसमें से इस तरह से condition करनी है कि plus 7 मिले तो यह suppose यह 18 ले लेते हैं और यह 8 ले लेते हैं 18 8 10 हो जाएगा नहीं चलेगा ठीक है उसके अलावा हम और technique करेंगे कि हम ले ले लेते हैं 16 में से 9 जाएगा तो 7 आजाएगा आजाएगा 16 9 हमें team मिल गहीं 16 9 अभी इदर माइनस 144 है तो इसमें से कोई भी एक को माइनस sign देना है इदर bigger number sign होती है इदर प्लस इदर माइनस हो गया इधर प्लस इधर माइनस प्लस माइनस माइनस 16 में से 9 माइनस करेंगे तो 7 प्लस 7 यह 16 9 दोनों में से कॉमन 4x इंदू रेके 3x प्लस 4 अभी यह मैं explain नहीं कर रहा हूं किये से कॉमन अगर आपको समध नहीं आता है ताब smallest part करके ले सकते हो तो यह मैं तो यह मैं तो यह मुड़ियम कर 3 upon 4 minus 4 upon 3 तो यह मुड़ एक तो आपको वाचिक चुह से इन लाँग वीडियो झे नेक्ट का रेके लिए